क्या मोदी सरकार तिरंगे से हरे रंग को हटा देगी? एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने बुधवार को लोकसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। संसद में बोलते हुए हैदराबाद के सांसद ओवैसी ने कहा, क्या मोदी सरकार तिरंगे से हरे रंग को हटा देगी? सरकार को हरे रंग से इतना समस्या क्यों है? उन्होंने पूछा, क्या पीएम मोदी चीनी घुसपैठ पर बोलेंगे? क्या बिल्किस बानो को न्याय मिलेगा? ओवैसी के केंद्रीय बजट 2023 में अल्पसंख्यक योजनाओं के लिए आवंटित किए जाने वाले फंड में कमी करने को लेकर भाजपा सरकार की आलोचना की। राज्यसभा में सभापति खड़गे में नोकझोंक मोदी भी हंसने लगे। बजट सत्र के आठवें दिन बुधवार को राज्यसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा के दौरान कांग्रेस और भाजपा सांसदों के बीच तीखी नोकझोंक हुई। कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे की स्पीच के दौरान कई पल ऐसे आए जब हँसी ठिठोली भी हुई। मोदी शाह की वॉशिंग मशीन हरीश चंद्र का ज़िक्र हुआ। खड़गे ने शेर सुनाया तो सभापति भी शायराना हो गए। 40 मिनट की स्पीच के दौरान खड़गे सभापति जगदीप धनखड़ से भी उलझते दिखे। उन्होंने अडानी पीएम मोदी के रिश्ते, अडानी से तेज़ी से अमीर बनने, अडानी की कंपनियों को लेकर सवाल पूछा। 2023-24 में छह दशमलव चार प्रतिशत बढ़ेगी भारतीय अर्थव्यवस्था, आरबीआई का अनुमान। आरबीआई ने बुधवार को रेपो दर में 25 बेस पॉइंट की बढ़ोतरी की। रेपो रेट वह रेट होता है जिस दर पर आरबीआई बैंकों को अल्पकालीन धन उधार देता है। आरबीआई गवर्नर ने 2023 के आरबीआई के पहले मौद्रिक नीति वक्तव्य में घोषणा की। 2023-24 में मुद्रास्फीति के 4 प्रतिशत से ऊपर रहने की संभावना है। जनवरी मार्च 2023 में औसत मुद्रास्फीति 5.6 प्रतिशत रहने की उम्मीद है। चालू वित्त वर्ष 2022-23 के लिए औसत मुद्रास्फीति 6.5 प्रतिशत रहने का अनुमान है। संसद में स्पेशल ब्लू जैकेट पहने दिखे पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुधवार को बजट पर चर्चा के दौरान संसद पहुँचे तो एक खास नीली जैकेट में देखे गए। इस जैकेट को प्लास्टिक इस्तेमाल हो चुकी बोतलों को रिसाइकल करके बनाया गया है। इस जैकेट को पीएम मोदी को सोमवार को ही गिफ्ट किया गया था। दो दिन बाद पीएम इसे पहनकर संसद पहुँच गए। दिल्ली को जल्द मिले मेयर। दिल्ली नगर निगम के मेयर पद का चुनाव जल्द कराने की मांग पर सुप्रीम कोर्ट ने एलजी ऑफ़िस और प्रोटेम स्पीकर सत्या शर्मा को नोटिस जारी किया। आम आदमी पार्टी के मेयर पद की उम्मीदवार शैली ओबरॉय ने इसके लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। कोर्ट ने दिल्ली सरकार और एमसीडी कमिश्नर को भी नोटिस जारी कर सोमवार तक जवाब मांगा है। अभी के लिए इतना ही। बाकी की खबरों के लिए बने रहिए Prime News24 पे। तब तक के लिए नमस्कार।